नमस्कार दोस्तों हम आपके साथ आज फिर मौजूद हैं बहुत से दिनों के बाद तो आपको आज दिखाते हैं कि हमारे वहाँ बारा बंकी में जो धान की रुपाई है वो अब की बार थोड़ी लेट रही है और इस समय रुपाई चल रही है तो आपको दिखाते हैं जी आप देख सकते हैं कि यहां हमारा थो फू ठासराएC रहा होगा वहां पर तो वह इता हाज रास्ता disc ईदक यहां रहा रहा है इस वजह से आज हम लिखोने इंजन से धा cuma को 65 लगा करके पानी पहुंचाया जा रहा है इस तरह से क्योंकि नहर की सुविधा तो यहां पर उपलब्द है लेकिन सब एक साथ रुपाई चल रही है वज़े से पानी मिल नहीं पाया और आज ही हमको यह खेट में धान लगवाना बहुत जरूरी था इसलिए यह काम किया जा रहा है चलिए आपको दिखाते हैं खेट कहां पर है अभी आपको दिखा रहे हैं तो हमारा थोड़ी सी दूरी पर ह तक की वीडियो रोंक देते हैं सब तक नहीं पहुंच रहे हैं यह पाइप लाइन पहुंच रही है ऐडर है यह तो डेकि यह उन पानी छोड़ा गया है यह आप देख सेक्ते हैं यहाप पानी चल रहा हैं और इस्में दान लगाना है यह दो टुकड़े हैं यह मेड़ है उसके बाद वाला और यह तो इसमें पानी भड़ा जा रहा है भी अभी ट्रेक्टर आएगा और उससे इसकी जुताई की जाएगी कल्टीवेटर से क्योंकि यह सूखे में जोता जा चुका इसलिए रोटोवेटर रुपाई की जाएगी फिर पाटा लगया जाएगा और उसके बाद लगेगा धान और धान की रुपाई यहां पर फ्री हैंड होती है जो ठेकेदार होते हैं वो लगाते हैं और कुछे दूसरे तरह से लगवा लेते हैं कुछ लोग दिहानी देकर यह देख सकते हैं आब यहां पर जो बेरंध अब धान का कंजोर रह गया क्योंकि अपकी बार लेत हो गई बेरंध और इस वज़े से धान यह थैसे थोड़ा सव्त रहा है लग गया तो इसका रास्ता खतम हो जाएगा इस वजह से तो इसमें भी आजदान लग जाएगा तो आज हम आपके लिए आलू के लिए वीडियो भी बनाएंगे आलू का भाव बताएंगे तो वीडियो अच्छी हमारा ट्रेक्टर आ गया कोबोटा मैं तालेश जीरो है किसी जाएगी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद